Hello guys, hi, welcome to Roy Digital and this is Hrishikesh Roy, your digital marketing trainer and friend. Guys, आज अगेन कि मैं जो टॉपिक ले रहा हूं वो बहुत आपके काम का होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस I don't know ये कमेंट में क्यों आते हैं कि adsense approval नहीं हो रहा है या फिर कैसे होता है। इस पे इतने कमेंट्स आते हैं कि लाइक मानो कि लोग डेस्परेट हैं adsense का अकाउंट अप्रूव कराने में। तो दिक्कत क्या है इसमें? adsense अकाउंट अप्रूव कराना कोई भी बड़ी बात नहीं है। अगर आपको लगता है कि आपका नहीं हो रहा है तो देयर आर रीजंस। तो आज मैं जो ये वीडियो बना रहा हूं ना, उसका बेस ये है कि मैं आपको स्ट्रक्चर बताने वाला हूं कि adsense एक्चुअली में क्या देखता है बिफोर रिव्यूइंग योर वेबसाइट, वो आपको किस बेसिस पे अप्रूवल देता है। आज मैं बहुत आसान लैंग्वेज में तीन स्टेप्स में समझाऊंगा, क्योंकि adsense वाले एज इट इज इसी तरह आपकी वेबसाइट को वो रिव्यू करते हैं और उसके बाद वो अप्रूव या डिसअप्रूव करना होता है, उसका डिसीजन लेते हैं। तो गाइस ध्यान से देखते रहिए इस वीडियो को, क्योंकि इस पे तीन मेजर चीजें आपको आज सुननी है, ध्यान से अपनी वेबसाइट में अप्लाई करना है और उसके बाद मैं गारंटी ले रहा हूं कि 95% आप में से लोगों का वेबसाइट जो है वो अप्रूव हो जाएगा, गूगल का adsense अकाउंट जो है वो एक्टिवेट भी हो जाएगा, राइट। तो गाइस सेशन को बिल्कुल भी स्किप मत करना और पूरा देखना जरूरी है। चैनल पे अगर नए हो सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ, और वीडियो को अभी लाइक कर दो क्योंकि ये बहुत अमेजिंग वीडियो होने वाला है। तीन सबसे पहली चीजें जो adsense का रिव्यूअर है, जिसके पास आपकी वेबसाइट रिव्यू होने गई है, वो तीन चीज सबसे पहले बेसिक लेवल पे चेक करेगा। नंबर वन कि आपका जो कंटेंट है वो यूनिक है ना, मतलब ऐसा तो नहीं है कि वो स्क्रेप्ड कंटेंट है। स्क्रेप्ड कंटेंट कौन सा होता है कि आपने किसी और वेबसाइट का कंटेंट एज इट इज अपने वेबसाइट में पेस्ट कर दिया। ये adsense के केस में नहीं चलेगा, क्योंकि adsense साफ इस पॉलिसी को यूज करता है कि अगर आपके वेबसाइट में कहीं से भी कॉपीड कंटेंट, मतलब एज इट इज सिमिलर नहीं बोल रहा हूं, कॉपीड कंटेंट अगर है तो आप बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं हो। adsense के लिए आपको फ्रेश कंटेंट चाहिए होगा जो कि आपका लिखा हुआ हो या फिर आपका मॉडिफाइड हो, जिसमें आप अपने व्यूज को प्रॉपर तरीके से मेंशन कर रहे हो। सेकंड, आपकी वेबसाइट adsense पॉलिसी प्रोग्राम के अंडर आनी चाहिए। वो प्रोग्राम क्या होंगे, वो पॉलिसीज क्या होंगी, मैं अभी मेंशन करने वाला हूं, लेकिन फर्स्ट पहले तीन चीज बता दूं। तो थर्ड जो चीज है वो आप 18 इयर्स अबव होने चाहिए। तो ये मेजर बेसिक तीन चीजें थी जो मैंने आप लोगों को बता दी। अब सबसे पहले आते हैं गाइज फर्स्ट फैक्टर पे कि यूनिक कंटेंट यहां पर क्या माना जा रहा है। यूनिक कंटेंट माना जा रहा है कि आपके वेबसाइट के अंदर जो आप कंटेंट दे रहे हो उसमें इमेज भी आ जाएगा, उसके अंदर अगर वीडियो है तो वो भी आ जाएगा, और अगर उसके अंदर आपका टेक्स्ट है वो भी आ जाएगा, राइट। और इन तीन चीजों के अलावा आपकी साइट का लेआउट, ओवरऑल आपकी साइट की प्लेसिंग, ऐसा तो नहीं है कि आपकी साइट बहुत ज्यादा जिसे कहते हैं अनऑर्गेनाइज दिख रही है, मतलब जिसमें चीजें कहाँ समझ नहीं आ रही, एक दूसरे के ऊपर चीज चढ़ रही है या फिर एक दूसरे के साथ चीजें मिसमैच हो रही है, ऐसा तो नहीं है, क्योंकि इन चीज़ों का अलाइनमेंट का खासकर, प्लेसमेंट का खासकर यह adsense ध्यान रखती है। एक नीट एंड क्लीन वेबसाइट को ही adsense approval देना पसंद करता है, और अगर ऐसी कोई वेबसाइट उनको दिखती है कि जिसपे नीटनेस नहीं है या क्लीनलीनेस नहीं है, उस वेबसाइट को वो हैंड टू हैंड डिसअप्रूव कर देती है। तो इसीलिए ध्यान रखो, वर्डप्रेस के वही थीम को आप प्रेफर करना जो कि बहुत ईजी टू रीड हो, जिसका लेआउट बहुत ज़्यादा ईजी टू अंडरस्टैंड हो। इसी में ही गूगल adsense के जो रिव्यूअर है वो ये देखते हैं कि आपका कंटेंट बहुत ज़्यादा एंगेजिंग है ना, मतलब अगर ऑडियंस आपके वेबसाइट पे आती है या फिर किसी एक पेज में आती है तो वो आपकी वेबसाइट पे रुक रहे हैं ना, मतलब रुक रहे हैं, पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, कुछ क्लिक कर रहे हैं, ऐसा है ना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके साइट पे आ रहे हैं और इमीडिएटली निकल रहे हैं। देयर इज नो एंगेजमेंट, आपकी साइट में कोई एंगेजमेंट नहीं है, आपकी साइट में एवरेज व्यू ड्यूरेशन नहीं है, आपकी साइट में हाई बाउंस रेट है। तो ये चीज बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये चीज वो जरूर चेक करेगा। लिखित में ये चीज गूगल ने बताई है कि हम सब ये चेक करते हैं। अब आते हैं गाइज adsense पॉलिसीज के साथ। आपके कंटेंट जो हैं वो प्रॉपर adsense प्रोग्राम के अंडर जो फॉल करते हैं, कुछ टॉपिक्स उसी में होना चाहिए जिसमें से वायलेटेड कंटेंट नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जांपल जिसके अंदर hate speeches, arms and ammunition, drugs या अनप्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन वगैरह वगैरह अगर उसमें है तो आप बिल्कुल भी adsense अप्रूव नहीं करा पाओगे। और इसके अलावा आपका ट्रैफिक सोर्स भी देखा जाएगा कि आपका जो वेबसाइट का ट्रैफिक है वो कहाँ से आता है। अगर वो ऐसे वेबसाइट से आता है जो कि अभी जस्ट मैंने एक्सप्लेन किया उनमें से आता है, तो भी आप एलिजिबल नहीं हो अपने साइट को adsense के लिए अप्रूव कराने के लिए। आपके साइट का नेविगेशन बार बहुत स्ट्रांग होना चाहिए गाइस। नेविगेशन बार मतलब जहां से आप पेजेस को डिफाइन करते हैं, वो बिल्कुल भी अगेन ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसमें लोग क्लिक कर रहे हैं ये देख के कि आपने जो नेविगेशन बार में लिखा है लेकिन वो ले कहीं और जा रहा है, ये मैनिपुलेशन नहीं चलेगा। तो नेविगेशन बार प्रॉपर मेंशन होना चाहिए, अबाउट अस पेज आपकी वेबसाइट में होना चाहिए, privacy policy and terms and conditions होने चाहिए, और इसके अलावा कॉन्टैक्ट अस पेज होना चाहिए। अगर आपके पास ये सारी फैसिलिटीज अवेलेबल हैं आपकी वेबसाइट पे तो गाइज आप बिल्कुल बेझिझक होके adsense के लिए आज ही अप्लाई कर दो और आपका adsense जो है वो अप्रूव हो जाएगा, क्योंकि गूगल खुद ये चीज़ कह रहा है कि हम adsense अप्रूव करने से पहले ये सारी चीज़ें देखते हैं। तो गाइज अगर आपको मैं इसको और आसान लैंग्वेज में समझाऊं तो सिंपल इतना करो, आज एक डोमेन नेम परचेज करो या आपने कर लिया है तो उस पर मिनिमम 30 से 40 यूनिक आर्टिकल लिख लो या फिर मॉडिफाई कर लो। मॉडिफाई का मतलब कि अगर आपने कहीं से उसको स्क्रैप भी किया है तो आप उसे कम से कम 70% मॉडिफाई कर दो, मतलब अपना लिख दो।
उसके लैंग्वेजेस चेंज कर दो अपने अकॉर्डिंग 70%, तो आपका वो फ्रेश काउंट हो जाएगा। इस तरीके से 30-40 कंटेंट लिखने के बाद about us page, contact us page, terms and conditions, privacy policy ये मेंशन कर दो। एक अच्छा सा थीम ले लो, वर्डप्रेस पे इंस्टॉल कर लो, फ्री वाला थीम बिल्कुल चल जाएगा। और इसके बाद आप adsense में अप्लाई कर दो। गाइज 1 मंथ बाद आप मुझे यहाँ पर कमेंट कर देना इस वीडियो पे अप्रूव हुआ है या नहीं है, फिर हम उस पर बात करेंगे। तो गाइज कैसा लगा ये वीडियो? आई होप आपको ये क्लियर हो गया है कि आज के बाद आपको adsense के लिए अप्रूवल कैसे मिलेगा, क्लैरिटी मिल चुकी है। अगर आपको इसके अलावा और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके कमेंट को रिप्लाई करने की। तब तक के लिए have a nice day, bye bye. और सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ, और वीडियो को लाइक कर दो। बाय।